तो गाइज़ आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला होगी गाइज़ यदि आप भी redmi का मोबाइल यूज़ करते हैं और गाइज़ आपके redmi के मोबाइल में आपका जो यहाँ पर न्यू वाला कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पर ओपन हो गया है और यदि गाइज़ आप अपना पुराना वाला कंट्रोल सेंटर ही यहाँ पर रखना चाहते हैं, आप अपने इस न्यू न्यू कंट्रोल सेंटर को यहाँ से हटाना चाहते हैं तो गाइज़ आप इसे कैसे हटा सकते हैं। तो गाइज़ जब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और गाइज़ बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस करके ऑल पर सेट कर देना, जिससे कि गाइज़ नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो गाइज़ वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए गाइज़ आपको कुछ नहीं करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर की सर्च बार में सर्च कर लेना होता है कंट्रोल सेंटर। तो यहाँ पर गाइज़ मैं सर्च कर लेता हूँ कंट्रोल सेंटर। जैसे कि आप यहाँ पर सर्च करेंगे तो, तो यहाँ पर गाइस सेकंड नंबर पर ही शो करेगा यूज़ न्यू कंट्रोल सेंटर वाला ऑप्शन, तो इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे की साइड स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है और यहाँ पर गाइस आपको ऑप्शन शो करेगा यूज़ न्यू कंट्रोल सेंटर। तो ये वाला गाइस जो ऑप्शन है वो यहाँ पर ऑन होगा, तो इसे गाइस आपको यहाँ से ऑफ कर लेना है। जैसे गाइस आप इसे ऑफ करेंगे तो गाइस आपका जो कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पर चेंज हो जाएगा। यहाँ पर देखिए गाइस हमारा जो कंट्रोल सेंटर है पहले दूसरा शो कर रहा था, अभी हमारा दूसरा शो कर रहा है गाइस। तो इस तरह से गाइस यदि गाइस आप भी अपने ओल्ड वाले कंट्रोल सेंटर को वापस लाना चाहते हैं अपने मोबाइल में, तो गाइस कुछ इस टाइप से आप उसे वापस ला सकते हैं गाइस। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो चलो और वीडियो चलो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा गाइस, ताकि गाइस वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। Thank you guys.